सर मतलब लड़का लड़की मिलते हैं सर कोचिंग के बाहर हाँ तो ठीक है लड़के लड़की पढ़ने आते हैं तो मिलते हैं अरे नहीं सर मतलब वो बाइक बाइक से सर मतलब घूमते हैं थोड़ा अब ध्यान दीजे ऐसे कोचिंग का माहोल बड़ा खराब हो जाता है सर है तो इसलिए मुझे बोलना पड़ता था कि बाई कि कौन था फिर अगलेद में पूछता हूं कौन था कल जब मेरी क्लास खतम हो गई थी और मैं अपनी क्लास कलास करके सीट पे बैठ गया था तुम कोचिंग के बाहर गई थी तब कोचिंग बहुण के बाहर कॉन था ? वहां कॉन था ? हां तोlock प्यारा आंसर देते हैं तो मेरे गारजियन थे अब वह बेचार राहु जो इतनी महेंगी घड़ी गिलाव पावकर कूल लाया उसको इन्हों अपना चाचा बना धिया सर मेरे गांडेयन थे बेटा ग्डांड तो अच्छा सर मेरे कजन भाई तो और तो कजन भाई कजन शिस्टर जायीज आपने मुझे से पूछा था कि मैं कहश की कौन हूँ तो guys मैंने बताया थे कि मैं उसकी कज़न sister हूँ एक तो यह कज़न sister ना कज़न मतलब ही हो गया कि भाई चाचा मामा की बेटी है ना कज़न sister क्या होता है पता रहेंगे, आग्स से प़्यार महवबत की कोई बात नहीं होगी अब किसी से भी महबबत हो पर एक्जाम के बाद होगी यह हम लोग प्रांड लेते हैं आग से कि ना वफा होगी ना वफा की बात होगी अब किसी से भी महबबत हो पर एक्जाम के बाद होगी कर सकते हैं अभी आज मेल भी आएगा बहुत से बच्चों का यहां पर वाँ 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 थैंक यू आज कई बच्चों का मेल भी आएगा सर आपने बोला था कि वफा नहीं होगी वफा की बात नहीं होगी सर तो फिर क्या बेवफाई करें सर आप क्या सिखा रहे हो जो नोगता है, से पहला है, आप मेरे बारे में बैच में क्यों बात करते हो, मेरे मम्मी पापा को बाहुत दिक्कत होती है, थो दूसरा